हेलो दोस्तों, दिल की गहराई से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। मैं इस चैनल में कोशिश करता हूं कि आपको एक दिन पहले बता दूं कि कौन सा शेयर का प्राइस ऊपर जाने वाला है या फिर कौन सा शेयर का प्राइस नीचे आने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मैं इन्फॉर्मेशन भेज सकूँ, नोटिफिकेशन भेज के टाइम टू टाइम। आज का सबसे बड़ा जो टॉपिक है वो है Tanla प्लेटफॉर्म कि भाई 20% ये स्टॉक क्यों गिरा और ऊपर से साथ में लास्ट में बाजार में ये लोअर सर्किट में क्यों चला गया, लोगों को बेचने भी नहीं दिया। अभी मैं आपको बता देता हूँ, देखो इसका दो रीज़न है। पहला रीज़न है कंपनी का रिजल्ट बहुत ख़राब आया है, इसके कारण। देखो रिजल्ट, ये रिजल्ट कंपनी को ही पता है कि रिजल्ट कैसा आएगा। हम उम्मीद ही कर सकते हैं कि भाई इतना हो सकता है, उतना हो सकता है, लेकिन कभी-कभी आपने देखा होगा एक कंपनी थी, फार्मा सेक्टर की एक कंपनी थी सोलारा एक्टिव फार्मा, भाई सत्रह सौ रुपये का स्टॉक, सत्रह सौ रुपये का स्टॉक तीन सौ रुपये में आ चुका है, वो भी केवल इस रीज़न से क्योंकि कंपनी ने प्रॉफिट नहीं किया। बिल्कुल। और यहाँ पर जो रीज़न बताया जा रहा है ये केवल इनका क्वार्टर रिजल्ट ही बताया जा रहा है, हर जगह देख सकते हो। ये क्वार्टर रिजल्ट की वजह से ये 52 वीक लो पे पहुंच गए हैं। हालांकि इतना ज़्यादा ख़राब रिजल्ट तो नहीं आना चाहिए था, लेकिन फिर भी कंपनी ने केवल 100 करोड़ का ही प्रॉफिट किया है, जहां कंपनी को उम्मीद था कि 180 करोड़ या 200 करोड़ तो हम पहुंच ही जाएंगे। तो इतना ज़्यादा लो बोल देना मतलब कोई भी इंसान ऐसा नहीं बोल सकता कि कंपनी का रिजल्ट ऐसा आ सकता है। देखिए हम जो काम कर रहे हैं वो इन्वेस्टमेंट के लिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए है। यहाँ पर साफ-साफ यहाँ पर आपको लिख के बताया जा रहा है Tanla platform quarter one result, ये जो स्टॉक है share fall after quarter one net profit decline, यहाँ देख सकते हो। जैसे ही कंपनी का रिजल्ट आया स्टॉक में काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली और आईटी इंडेक्स भी बहुत ज़्यादा गिरा भाई, थ्री परसेंट IT index गिरे हैं। बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक अगर आप देखोगे, रेमको सिस्टम हो गया, परसिस्टेंस हो गया, या फिर आप बात कर लेते हैं एल एन टी इन्फोटेक हो गया, या एल एन टी टेक्नोलॉजी की बात कर लेते हैं, एम्फेसिस की बात कर लेते हैं, सोनाटा सॉफ्टवेयर की बात कर लेते हैं, और भी बहुत सारे ऐसे आईटी स्टॉक हैं जो लगभग दस-दस परसेंट तक टूटे हैं, दस-दस परसेंट तक, क्योंकि आईटी इंडेक्स में तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिली है इस वजह से। यूएस मार्केट यहाँ देख लीजिए पूरा ज़्यादा फ्लक्चुएट देखने को मिल रहा है, पूरा फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा है यहाँ पर। तो क्या है कि देखते हैं कि कितना इंटरेस्ट रेट बढ़ाया जाता है, 75 बेसिस पॉइंट बढ़ाया जाता है या 100 बेसिस पॉइंट बढ़ाया जाता है। इतना तो है कि भाई 75 तो बढ़ाया जाएगा ही जाएगा। अगर 100 बढ़ा दिया गया तो बाजारों को और ज़्यादा प्रॉब्लम है। इनका मार्जिन Tanla प्लेटफॉर्म जो है इनका मार्जिन बहुत घट चुका है। पहले इनका मार्जिन बहुत ज़्यादा था लेकिन अभी बहुत ज़्यादा घट चुका है। और ये इंटरेस्ट रेट जो बढ़ाया जाएगा ना 75 बेसिस पॉइंट या 100 बेसिस पॉइंट, इसके वजह से अगले क्वार्टर में भी इनका मार्जिन बहुत कम हो जाएगा। तो ये देखते हैं यहाँ पर हम क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे। ये है क्वार्टरली रिजल्ट जो अभी अभी आया है।
तो यह है 2022 जून आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। अब 2000 यहाँ देख सकते हैं 21। अब यहाँ से यहाँ देखते हैं तो भाई कंपनी का नेट सेल्स की बात कर लेते हैं तो 226 करोड़ से 323 करोड़ हो चुका है, मतलब 200 करोड़ से 300 करोड़ हो चुका है कंपनी का, ये हो चुका है रेवेन्यू। लेकिन फिर भी अगर हम जहाँ तक बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, एक मिनट, जो कंपनी ने बताया है वही हम देख लेते हैं। कंपनी ने यही बताया है हमें, ये देख लीजिए, कंपनी ने यही बताया है कि भाई कंपनी का जो सेल्स है पिछले साल के सेम क्वार्टर में वो कितना था, 226 करोड़, और अभी हमें ये कितना है तो 323 करोड़ है। तो ये कैसे डिफरेंस हुआ? और उसके साथ साथ अगर हम देखेंगे तो जो नेट प्रॉफिट हमें लास्ट में दिख रहा है वो 28 करोड़ का था, अभी केवल 17 करोड़ का। भाई 28 और 17 परसेंटेज में देखोगे तो बहुत बड़ा फ़र्क है, बहुत बड़ा फ़र्क आपको देखने को मिल जाएगा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो भाई ये 6% पे आ चुका, पहले 16% था। सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है ये कम हुआ पिछले साल से, ये इंटरेस्ट रेट इन्फ्लेशन बढ़ रहा है इसके वजह से, और अभी भी 75 बेसिस पॉइंट बढ़ेगा तो अगले क्वार्टर में भी इनका मार्जिन कम होते हुए नजर आएगा। ये और एक डर है जिसकी वजह से स्टॉक एकदम सर्किट में ही चला गया। और ऊपर से देखो मैं क्या बोलूँ, कंपनी के जो सीईओ हैं उन्होंने खुद ही बोला, यहाँ देख सकते हैं, a letter to shareholders, founder chairman CEO Uday Reddy said quarter one. Uday Reddy जो कंपनी के सीईओ हैं वो खुद ही बोल रहे हैं, ठीक है, quarter one had some operational headwinds, कोई प्रॉब्लम देखने को मिला है इस वजह से यहाँ पर, बट यहाँ पर ये बोल रहे हैं बट वी हैव आवर यहाँ पर बिल्डिंग ब्लॉक्स, यहाँ देख सकते हो ये बता रहे हैं कि हमारे पास जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं प्लेस टू एक्सेलरेट आवर जो मोमेंटम है इन कमिंग क्वार्टर, तो जो आने वाले क्वार्टर में है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो सकता है, ये इनका मानना है। We have a strong balance sheet और अपॉर्चुनिटी अहेड ऑफ अस, तो इनका मानना है कि देखो इनके पास अपॉर्चुनिटी भी है, स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट भी है, तो ये कुछ कुछ प्रॉब्लम देखने को मिली है जिस वजह से यहाँ पर ख़राब नंबर आया है। लेकिन इनका मानना है कि आने वाले दिनों में मतलब इनका जो रिजल्ट है वो इम्प्रूव होगा और थोड़ी बहुत कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाती है। ये देखिए कंपनी का जो सीईओ है उन्होंने खुद ही बताया है ये सारी चीज़ें, तो बीच-बीच में हो जाता है। देखिए यहाँ पर बताया गया है कि सीईओ ने क्या मैसेज दिया है शेयर होल्डर्स को। तो कंपनी अच्छी है, कोई बुरी कंपनी नहीं है, लेकिन बीच बीच में अभी देख सकते हैं विप्रो की बात कर लेते हैं तो विप्रो भी तो 45% गिरा हुआ है, इसका मतलब विप्रो भी खराब है, ऐसा नहीं है। अगर एल एन टी इन्फोटेक की बात कर लेते हैं, लार्सन एंड टुब्रो इन्फोटेक की बात कर लेते हैं तो वो स्टॉक भी 50% गिरा हुआ है कि नहीं, माइंडट्री भी गिरा हुआ है, देखिए एल एन टी टेक्नोलॉजी भी गिरा हुआ, तो I T sector गिरे हुए हैं, तो ये स्टॉक भी गिर रहा है, लेकिन फिर भी लोगों ने डिलीवरी अच्छा खासा ही उठाया 42% के बाजू में। तो मैं आपको बोलूँगा देखो लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, शॉर्ट टर्म में अप एंड डाउन हो जाता है। बाकी मैं आपको बोलूँगा कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को कुछ नहीं होगा, सीईओ ने खुद ही बोला है। बाकी अगर मैं आपको बोलूँगा कि आपको ज़्यादा टेंशन लग रहा है तो आप, मैं आपको बोलूँगा कोई गलत एक्शन नहीं लेना है, ठीक है।